हेलो फ्रेंड्स जैशिर शाम, जैशिरी राम, जैगों माता आज ये हमारा सेकंड व्लोग है इससे पहले हमने हमारी गाउं की गउशाला दिखाई थी जो उस पे बहुत सारा व्यूज लाइक आये थे उसके लिए ठेंक यू तो आज हम दिखाएंगे हमारा गाडन वेजिट तो सबसे पहले यहां पर है बहुत बड़ी डेक नीम डेक तो यहां पर है काफी सारे केले केले भी लगे हुए हैं यहां पर यहां पर अभी बथवा लगाई है जो अभी हलकी हलकी हुई है छोट छोट बिल्कुल तो यहां पर यह मेथी है तो आपको एक एक करके सारी की देखाते हैं चलो तो यह मैति थी उसके बाद कि यह है धनिया धनिया पालक यह भी पालक को अभी उसमें अभी कुछ लगाया नहीं है इसमें लगाने की सोच रहे है पता निए क्या लगाएंगेे हम नहीं पता तो यह है मुली शायद देखनी पड़ेगी हां मुली यह मुली आपको दिख रही होगी वह वाइट वाइट मुली यहां तक यह यहां तक मुली है इससे आगे चुकुंदर बीट रूट यह गाजर यह देख सकते हैं आप यहां पर बहुती हरा बहा हरी आली है तो यहां पर प्याज आप देख सकते हैं यहां पर बिप्याज वह सामने हमने दिखा दी है वह देख यह केले वहां पर केले भी आए चुके हैं तो वहां पर है तुलसी आप देख सकते हैं तुलसी अई अलोवीरा तो यहां पर यह चैने लगाए हैं अभी छोटे हैं आप देख सकते हैं यह है चैने यह अम्रूद अभी छोटा है अम्रूद यह केले आप देख सकते हैं केले यह पता निए शायद सिर्सम वो साख के साथ पालक के साथ बिनाते हैं इसका पता निए क्या है यह हमको इतना ग्यान नहीं है जो आपको पता हो तो प्लीज कमेंट करना आप देख सकते हैं यह है निम्बू लगे भी हुए है आप देख सकते हैं थोर छोटे बिल्कुल छोटे से हैं यह देख सकते हैं काफी सारे तीन चार लगे हुए हैं तो यह यहां पर यह आपको दिखने रही होगी यह है गिलोई यह गिलोई की बेल है बहुत हल्दी होती है आपको भी लानी चाहिए आपके घर में यह गिलोई की बेल आप देख सकते हो तो बहुत ही हरा बरा है बहुत ही खुले में है यहां मैं अपनी बोलिंग प्रैक्टिस भी करता हूँ तो आप देख सकते हैं बहुत ही हर्याली है धनिया पालक बहुत सारे सब्जे लगाई है आपको हमारा वेडिटेबल गारण अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना प्लेज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लोग पे तो अभी हम करते हैं इस व्लोग को एंड झाल